Good morning to all students. I am Akhil Jain, faculty of Electrical Department, Government Polytechnic College, Chittorgarh. Students, आज हम EE 301 पावर इलेक्ट्रॉनिक्स की यूनिट नंबर छः स्विच मोड पावर सप्लाई के बारे में पढ़ेंगे। इसमें हम ये जानेंगे कि किस तरह से हम स्विच मोड पावर सप्लाई को डेवलप करते हैं, उसका इंस्ट्रूमेंट कौन सा होता है और वो हमारे किस काम में आती है। तो स्टार्ट करते हैं। With advance in electronics, need of DC power supply for use in integrated circuit and digital circuits has increased manifolds. ये ये कहना चाहता है कि जैसे जैसे हमारी एडवांसमेंट्स इलेक्ट्रॉनिक्स में बढ़ती जा रही है, वैसे वैसे हमें डीसी पावर सप्लाई की बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो रही है, जिससे हम हमारे डिजिटल सर्किट्स और इंटीग्रेटेड सर्किट्स को यूज़ कर सकें। अब डीसी सप्लाई बनाने के लिए हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, या तो हम फेज़ कंट्रोल रेक्टिफायर्स का इस्तेमाल करें या SMPS का इस्तेमाल करें। बट SMPS ज़्यादा पॉपुलर है क्योंकि जो हमारा AC to DC rectifier है, या फिर हम ये कह लें जो फेज़ कंट्रोल रेक्टिफायर है, वो ऑपरेट करता है सप्लाई फ्रीक्वेंसी पे, जिसके कारण अगर हमें एक प्योर डीसी चाहिए जिसके अंदर नेग्लिजिबल रिपल्स हों, तो उसके लिए हमें लार्ज साइज़ ऑफ फिल्टर्स का इस्तेमाल करना पड़ेगा, जिसके कारण जो हमारा पूरा सर्किट है वो इनएफिशिएंट हो जाएगा, बल्कि हो जाएगा और वेट उसका बहुत ज़्यादा हो जाएगा, जिसके कारण उसके कुछ लिमिटेशंस होंगे जहाँ पर भी हम उसको यूज़ करेंगे। जैसे कि अगर मैं कहूँ कि मुझे डीसी सप्लाई एयर स्पेस में चाहिए या एयरक्राफ्ट्स में चाहिए, तो वहाँ पर मैं बल्कि इक्विपमेंट का इस्तेमाल नहीं कर सकता। मुझे बहुत छोटे-छोटे इक्विपमेंट चाहिए जिससे मेरे एयरक्राफ्ट की एक तो साइज़ ना बढ़े और ना ही बहुत ज़्यादा वो भारी हो, इसलिए हम SMPS का इस्तेमाल करते हैं। अब SMPS क्या है? SMPS works like a DC chopper by operating the on-off switch very rapidly. AC ripple frequency rises, which can be easily filtered by LNC filter circuits, which are small in size and less weight, which increases use of SMPS. तो यहाँ आपको समझ में आ गया SMPS किस तरह से वर्क करता है, जैसे डीसी चॉपर वर्क करता है। मतलब एक स्विच है जिसको आपको ऑन ऑफ करना है वेरी रैपिडली।
जिससे जो बहुत हाई फ्रीक्वेंसी डेवलप हो रही है उसको जो एल और सी फिल्टर है वो ईजिली रिमूव कर देंगे। हाई फ्रीक्वेंसीज़ के अंदर एल और सी फिल्टर्स की जो साइज़ होती है वो बहुत छोटी हो जाती है, जिसके कारण से हम ईजिली उन फ्रीक्वेंसीज़ को फ़िल्टर कर सकते हैं। इसके कारण जो SMPS है वो बहुत ज़्यादा बल्कि नहीं होगा और उसको कहीं भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ब्लॉक डायग्राम देख लेते हैं SMPS का। देखिए, इनिशियली हमें क्या लगाना पड़ता है, एक इनपुट रेक्टिफायर और फिल्टर सर्किट लगाना पड़ता है। उसके अलावा हम इन्वर्टर सर्किट लगाते हैं, उसके बाद हम आउटपुट ट्रांसफार्मर और फिर आउटपुट रेक्टिफायर एंड फिल्टर लगाते हैं। ये जितना भी कुछ आपको दिख रहा है ये भी मैं अभी आपको दिखाऊंगा। इसके अंदर एक मॉसफेट, एक छोटा सा ट्रांसफार्मर और एक अनकंट्रोल्ड रेक्टिफायर की सहायता से हम ये पूरा सर्किट बना लेंगे। इनिशियली हम उसको रेक्टिफाई करते हैं, फिर उसको चॉपर की सहायता से डीसी में 100% डीसी में कन्वर्ट करते हैं, स्टेप अप स्टेप डाउन करते हैं, फिर हम आउटपुट ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करते हैं और फाइनली हमें डीसी आउटपुट मिल जाता है। उसको कंट्रोल करने के लिए हमने नीचे एक चॉपर कंट्रोलर भी लगा रखा है। SMPS is based on chopper principle, ये हमने पहले भी पढ़ लिया। The output DC voltage is controlled by varying the duty cycle of chopper by PWM or FM techniques. The circuit configuration used for SMPS can be classified into four broad categories. तो यहाँ हमने देखा कि हम उसकी ड्यूटी साइकिल को वेरी करते हैं चॉपर की बाय यूजिंग PWM और FM technique, जो हमने पढ़ी थी जब चॉपर हमने पढ़ा था कि दो तरह की टेक्निक्स होती हैं, एक होती है PWM और एक होती है FM technique. इन दोनों का इस्तेमाल करके हम SMPS को बनाते हैं। अब चार तरह के SMPS circuits हैं हमारे पास। पहला है FLYBACK CONVERTER, दूसरा है PUSH PULL CONVERTER, तीसरा है हाफ ब्रिज कन्वर्टर और चौथा है फुल ब्रिज कन्वर्टर, जिसके अंदर से आज हम दो कन्वर्टर्स पढ़ेंगे और दो कन्वर्टर्स हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं FLYBACK CONVERTER. सामने आपको ये सर्किट दिख रहा है, इसके अंदर देखिए स्टार्टिंग में एक अनकंट्रोल रेक्टिफायर लगा रखा है। उसके बाद मैंने यहाँ नीचे M1 लगा रखा है, this is a MOSFET, और ऊपर एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है जो कि जिसकी सहायता से मैं डीसी जनरेट होती है, जिसके अंदर मिनिमम रिपल्स होते हैं। अब देख लेते हैं क्या है ये।
When power MOSFET is on, supply voltage Vs is applied to the transformer primary, that is V1 is equals to Vs and corresponding V2 is equals to Vs N2 by N1, due to which diode gets reverse bias. Filter capacitor C is assumed large enough so that the capacitor voltage VCT is equals to V0 almost constant. तो क्या क्या समझा हमने? सबसे पहले इनिशियली जब आप पावर मॉसफेट को ऑन करेंगे तो आप ये देखेंगे कि आपकी जो सप्लाई है वो ट्रांसफार्मर से फ्लो हो रही है और आपको, अ, वी वन के अक्रॉस तो वी एस वोल्टेज मिल रहा है और we to के अक्रॉस मिलेगा voltage V one N two by N one, मतलब V S N two by N one voltage मिलेगा। बट ये वोल्टेज मेरा आउटपुट पे नहीं जाएगा क्योंकि इसके कारण जो मेरा डायोड है वो क्या हो गया है, रिवर्स बायस हो गया है। पोलैरिटी आपको दिख रही है, वहाँ पर मैंने ऊपर की तरफ डॉट लगा रखा है जो we primary है उसमें, और सेकेंडरी के अंदर मैंने नीचे की तरफ डॉट लगा रखा है। तो जब ऊपर पॉजिटिव मिलेगा तो यहाँ नीचे की तरफ पॉजिटिव मिलेगा, जिसके कारण डायोड मेरा जब मेरा मॉसफेट ऑन होगा तो वो किसके अंदर होगा, रिवर्स बायस के अंदर। अब जो मेरी स्विच साइकिल है, मतलब जिस टाइम पर मैं अपने पावर मॉसफेट को ऑन या ऑफ कर रहा हूँ, वो बहुत ही छोटी है, जिस कारण से मैं इतना ही टाइम ऑन रखता हूँ जितने टाइम के लिए मेरा जो, अ, ट्रांसफार्मर है, जो ट्रांसफार्मर के अंदर इंडक्टर है, वो चार्ज हो जाए। तो देखिए नेक्स्ट पैराग्राफ क्या कहता है, When M1 is turned off, a voltage of opposite polarity is induced in the primary and secondary winding. Voltage across transformer secondary is V2, which is equals to minus V0, which is equals to minus Vs N2 by N1, and diode D is forward bias and start conducting a current ID. तो वो यही समझाना चाहता है कि जब मैं M1 को ऑफ करूँगा तो क्योंकि ट्रांसफार्मर के अंदर इंडक्टर अब अपनी एनर्जी को रिलीज़ करेगा, जिसके कारण उसकी पोलैरिटी रिवर्स होगी, पोलैरिटी रिवर्स होगी, तो जो मैंने पहले मार्क कर रखी थी वोल्टेजेस, जो मेरी मार्क वोल्टेज है उसके अपोजिट वोल्टेज मिलेगी, जिस कारण मेरा जो डायोड डी है वो फॉरवर्ड बायस में आ जाएगा और आउटपुट के अक्रॉस आईडी करंट फ्लो होना स्टार्ट कर देगी। ओके, ये देखिए यहाँ मैंने फिगर की सहायता से इसे समझा रखा है, जिसके अंदर जब मैं M1 को ऑन रखता हूँ तो वोल्टेज V1 जो है वो VS के इक्वल है और V2 जो है वो है VS N2 by N1। ये साइकिल इतनी छोटी है कि जो इंडक्टर L1 और L2 है उसके अंदर थोड़ी सी एनर्जी स्टोर होती है और फिर जैसे ही मैं ऑफ कर देता हूँ M1 को, डायोड D1 जो है वो किसमें आ जाता है, फॉरवर्ड बायस में आ जाता है, क्योंकि पोलैरिटी क्या हो गई, रिवर्स हो गई अब, जिस कारण डायोड जो है वो फॉरवर्ड बायस में आ जाएगा और I D current उसमें से फ्लो होना स्टार्ट कर देगी और आउटपुट में मुझे करंट मिलना स्टार्ट हो जाएगी। I D जो है वो मुझे थोड़े टाइम के लिए मिलती है, बट I not continuously कौन देता रहता है, कैपेसिटर, क्योंकि हमने ये भी पढ़ा है कि जो कैपेसिटर है वो इतना लार्ज इनफ है कि आउटपुट पे we not मुझे कंटिन्यूसली मिलता रहेगा। During the time M1 is on, V1 is equals to VS, V2 is equals to VS N2 by N1. For magnetizing current, it is assumed that the transformer core is not demagnetized completely at the end of the periodic cycle. T is equals to T on plus T off. तो हमने ये पढ़ा है, यहाँ पर इतना ही करंट फ्लो होता है जो उसको मैग्नेटाइज के लिए काम आता है, क्योंकि मैंने यहाँ पर ट्रांसफार्मर को किसके अंदर रखा है इनिशियली, वो ऑफ है, उसके अक्रॉस कोई भी लोड लगा हुआ नहीं है, जिस कारण से जब भी कोई लोड नहीं लगा हुआ होता है तो ट्रांसफार्मर में सिर्फ मैग्नेटाइजिंग करंट ही फ्लो होती है। At T equals to 0, transformer magnetizing current has some value IMO. सही बात है, इनिशियली उसके अंदर कुछ मैग्नेटाइजिंग करंट होगी। During T on, magnetizing current rises linearly from its initial value IMO to IM1 at T equals to T on. With this, magnetic energy gets stored in the transformer core, but ये एनर्जी इतनी भी नहीं होगी कि वो ट्रांसफार्मर कोर को सैचुरेट कर दे। अगर ट्रांसफार्मर कोर एक बार सैचुरेट हो गया तो वो वापस से अपनी वही जो हमने पढ़ा था बी एच कर्व के अंदर कि कभी भी ट्रांसफार्मर कोर जब सैचुरेट हो जाता है तो उसके अंदर कुछ ना कुछ रेजिडुअल रहेगा, तो वो हमें नहीं रखना है, जिस कारण से हम उसे कभी भी सैचुरेट होने नहीं देते हैं। साइकिल इतनी फास्ट रखते हैं कि वो सैचुरेट ना हो। The variation of IMO can be expressed as under IMT is equals to IMO, जो उसकी इनिशियल करंट हमने मानी, plus VS by L into T.
At T equals to T on, I M O T on क्या हो जाएगा, I am one, सही बात है, which is equals to I M O plus V S by L into T on. When M1 is turned off, the EMF induced in primary and secondary winding are reversed. ये भी सही है, जब M1 को ऑफ कर देंगे तो EMF induced हुए जो प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग में रिवर्स हो जाएंगे, क्योंकि इस टाइम पे उसको डिस्चार्ज करना है करंट को, अपने एनर्जी को। Diode D is now forward biased and current flows from transformer secondary winding begin to flow. ये भी सही है। और ऐसे ही मेरा डायोड जो है वो फॉरवर्ड बायस में आ जाएगा और जिसके कारण से करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगी। As this current ID और magnetizing current IM reduces from IM1 to IM0 at T equals to capital T, transformer core energy is delivered to the load. तो वही चीज़ है, अब I am one से जब करंट I am O तक आएगी, वो पूरा टाइम मैं कौन सा ले रहा हूँ, वो मेरा टी ऑन से टी तक का टाइम है, मतलब टी ऑफ टाइम है, जब ट्रांसफार्मर कोर की एनर्जी किसको मिल जाएगी, लोड को मिल जाएगी। During T off M one is off and V two is equals to minus V zero, सही है। जब टी ऑफ होगा तो एम वन तो ऑफ होगा और we to जो होगा वो किसके इक्वल होगा, we zero के equal, minus of V zero के equal. This voltage when referred to the primary is V one which is equals to minus V naught N one by N two. The fall of current I M during T off can be expressed as under. अब जो I am की वैल्यू रिड्यूस हो रही है, I am one से अब रिड्यूस होगी, वो क्या होगी, I M T is equals to I M minus V naught N one by N two one by L T minus T on. वहाँ हमने लिखा था, अ, टी बाय एल और यहाँ हम क्या लिख रहे हैं, T minus T on by L. अब एट टी, वहाँ पर हम एट टी ऑन कर रहे थे, यहाँ हम एट टी करेंगे। I M at T is equals to I M one minus V naught N one upon N two, one by L T minus T on. अब सब्सटीट्यूट करेंगे I am one की वैल्यू जो हमने पहले निकाली थी, उसको हमने पुट करी, तो क्या निकाली थी पहले, I M zero plus V S by L T on, तो I M T is equals to I M zero plus V S by L T on minus V naught N one by N two one by L T minus T on. अब ये I am T हमने पढ़ा कब तक एनर्जी रिलीज करता है, जब तक वो करंट I am not तक नहीं आ जाता। तो फिर since the net energy stored in the core over the periodic time T is zero, तो I M zero is equals to क्या होगा, I am T होगा। तो I am T की जगह मैं I am zero लिख सकता हूँ। I M zero is equals to I M zero plus V S by L T on minus V naught N one by N two dot one by L T minus T on. I M naught से I am not cancel हो गया और जो नेगेटिव वाली टर्म है वो हम एक तरफ ले जाएंगे इक्वल्स टू के और पॉजिटिव वाली एक तरफ, जिससे दोनों इक्वेट हो जाएं। तो यही हमने किया, V S T on is equals to V naught by alpha T minus T on. यहाँ अल्फ़ा जो है वो N two by N one को हमने लिखा है और एल से एल कैंसिल हो जाएगा दोनों के अंदर। इस तरह से फाइनल इक्वेशन बनी V S T on is equals to V naught by alpha T minus T on. अब लोड वोल्टेज we not की वैल्यू निकालने के लिए ऊपर वाली इक्वेशन में से we not को एक तरफ रख के और सब चीज़ें मैं दूसरी तरफ ले जाऊंगा, तो आ गया value alpha V S T on by T minus T on. नीचे मैंने लिखा है टी ऑन बाय टी जो है वो मैंने ड्यूटी साइकिल मानी है के, तो इस तरह से alpha V S K upon one minus K मेरी फाइनल वोल्टेज आ गया लोड वोल्टेज। अब open circuit voltage across M one, अब वी ओ सी निकाल रहा हूँ मैं एम वन के अक्रॉस जो मेरा मॉसफेट है उसके अक्रॉस क्या वोल्टेज होगा, वो होगा V one plus V S. तो we one जो है वो V naught N one by N two होगा प्लस वी एस, ये मैंने निकाला ही जब, जब मेरा टी ऑफ साइकिल आ रही होगी, तो V naught by alpha plus V S, V naught की वैल्यू ऊपर से पुट कर दूंगा, ऊपर से पुट कर दिया तो अल्फ़ा से अल्फ़ा कैंसिल हो गया, तो हो गया V S K upon one minus K plus V S. तो फाइनल इक्वेशन बनी वी एस अपॉन में वन माइनस के। इस तरह से मैंने लोड वोल्टेज we not निकाल लिया, मॉसफेट के अक्रॉस वोल्टेज कितना रहा वो निकाल लिया, और फाइनली कितना डायोड करंट, अ, फ्लो करेगा अपने अंदर से अब मैं वो निकाल रहा हूँ। तो क्योंकि I am जो है वो मेरा प्राइमरी के अंदर फ्लो करेगा, तो I D T is equals to I M T Dot N one upon N two, N one upon N two I M T के अंदर जो मेरा सेकेंड, जब मेरा टी ऑफ टाइम था उस टाइम पे जो करंट थी वो वैल्यू पुट कर ली, और फिर मैंने N one upon N two को अल्फ़ा लिख लिख कर जो फाइनल इक्वेशन बनी वो मैंने बना ली। तो इस इक्वेशन से मैं I D की वैल्यू भी कैलकुलेट कर सकता हूँ। तो ये मैंने देखा क्योंकि इसके अंदर एक ही साइकिल के में मुझे आउटपुट में करंट मिल रही है, तो इनपुट जो सर्किट है मेरा उसके अंदर हार्मोनिक ज़्यादा इंड्यूस होंगे। इस कारण से अब हम नेक्स्ट सर्किट पढ़ेंगे पुश पुल एम्पलीफायर, जिसके अंदर जब एक मॉसफेट को हम ऑफ करते हैं तो दूसरा मॉसफेट ऑन हो जाता है, और जब एक को मतलब दोनों वाइस वर्सा चलते हैं, एक को ऑफ करेंगे दूसरा ऑन हो जाएगा, दूसरे को ऑफ करेंगे पहला ऑन हो जाएगा। तो देख लेते हैं। तो स्टार्ट करते हैं पुश पुल एम्पलीफायर। सामने आपको एक डायग्राम दिख रहा है जिसके अंदर हमने दो मॉसफेट लगा रखे हैं, एम वन और एम टू। एम वन जो है वो नीचे वाले सर्किट से कनेक्टेड है और एम टू जो है वो ऊपर वाले सर्किट से कनेक्टेड है। मतलब ऊपर वाला जो ट्रांसफार्मर है उससे मेरा एम टू कनेक्टेड है और नीचे वाले से एम वन कनेक्टेड है। तो इस तरह से जब मैं इनिशियली एम वन को ऑन करूँगा तो नीचे वाली जो प्राइमरी है उसके अंदर वोल्टेज फ्लो करेगा, मतलब उसके अंदर करंट फ्लो करेगा, जिसके कारण जो सेकेंडरी की दोनों हैं उसके अंदर वोल्टेज इंड्यूस होगा और डी वन जो है वो फॉरवर्ड बायस में आ जाएगा और मेरे को आउटपुट में करंट मिल जाएगी। इसी तरह से जो एम टू है, जब वो एम वन ऑफ होगा तो एम टू को ऑन करेंगे और एम टू को ऑन करने पर ऊपर वाला जो ट्रांसफार्मर है उसका we one primary winding वो ऑन हो जाएगी, जिसके कारण ऊपर we to और नीचे वाले we to मतलब सेकेंडरी साइड के जो दोनों वाइंडिंग्स है उसके अंदर अपोजिट साइड में वोल्टेज इंड्यूस होगा, तो नीचे आ जाएगा प्लस, ऊपर आ जाएगा पॉजिटिव, तो डी टू ऑन हो जाएगा और आउटपुट में मुझे फिर से करंट मिल जाएगी। इस तरह से ये दोनों वर्क करते हैं। देख लेते हैं। When M1 is turned on, VS is applied to lower half of transformer primary, that is V1 is equals to VS. As a result, voltage V2 is equals to VS N2 by N1 is induced in both the secondary winding. Voltage V2 in the Upper half secondary forward biases diode D1. Therefore, load voltage V naught is given by V naught is equals to Vs N2 by N1 which is equals to alpha Vs. तो यही मैंने आपको बताया कि जब आप M1 को ऑन करेंगे तो lower half of the transformer जो प्राइमरी है वो मेरी चार्ज होगी, जिसके कारण सेकेंडरी साइड की जो दोनों V2 हैं, मतलब जो दोनों सेकेंडरीज हैं वो मेरी चार्ज होंगी, जिस कारण से जो D1 है वो फॉरवर्ड बायस में आएगा और आउटपुट में वोल्टेज मिलेगा V naught is equals to V S N two by N one. इसी तरह से जब M2 जो है वो टर्न ऑन होगा तो V1 जो होगा वो माइनस ऑफ वी एस होगा, is applied to the upper half of the primary winding, जिसके कारण V2 जो होगा वो minus of V S N two by N one होगा, जो कि मेरे सेकेंडरी साइड की दोनों वाइंडिंग्स में इंड्यूस होगा। As V2 is negative, diode D2 get forward bias and V naught is equals to alpha V S as before. तो अब आप देख रहे हैं मुझे दोनों के अक्रॉस पॉजिटिव साइकिल और नेगेटिव, जब मैं M1 को ऑन करता हूँ चाहे मैं M2 को ऑन करता हूँ, मुझे कंटिन्यूसली सप्लाई मिल रही है जो मुझे फ्लाई बैक में नहीं मिल रही थी। अब इसकी एक लिमिटेशंस है वो देख लेते हैं। This shows that the voltage on primary swings from plus of V S to minus of V S. Primary में क्या हो रहा है, वोल्टेज कहाँ से कहाँ स्विंग हो रही है, प्लस ऑफ वी एस से माइनस ऑफ वी एस तक जा रही है। पावर मॉसफेट की जो ड्यूटी साइकिल है वो 0.5 है। अब when M1 is off, the voltage across its terminal is VOC which is equals to 2 of VS. सही है, जो वोल्टेज होगा वो क्योंकि प्लस ऑफ वी एस से माइनस ऑफ वी एस जा रहा है तो उसके क्रॉस कितना वोल्टेज आएगा, 2 ऑफ वी एस, जिसके कारण हम इस मेथड को सिर्फ लो वोल्टेज एप्लीकेशंस के लिए ही इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज हमने दो कन्वर्टर्स पढ़ लिए, आगे के दो कन्वर्टर्स हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे।